Blue Beetle DC के सबसे अतरंगी Superhero में से एक है, जिसे हम जल्दी ही लाइव Action देखने वाले हैं। इस कैरेक्टर के बारे में बेशक बहुत कम लोग जानते हैं, पर इसकी हिस्ट्री बहुत रिच है। Blue Beetle आने वाला है और मेरे जैसे फैंस इसके लिए बहुत एक्साइटेड हैं। हालांकि जैसी DC Movies की हालत चल रही है, उसमें मुझे डर है कि कहीं इस फिल्म के साथ भी वैसा ना हो जैसा Shazam Fury of the Gods और the flash के साथ हुआ। कायदे से Shazam Fury of the Gods, Flash और यहाँ तक कि ब्लैक एडम जैसी Movies DC की अच्छी Movies में से एक हैं, पर रीबूट की अनाउंसमेंट और कई कंट्रोवर्सी का असर इन Movies की सक्सेस पर पड़ा। हालांकि अभी Superhero जॉनरा को Blue Beetle जैसे Superhero की ही जरूरत है और इस Superhero के बारे में जैक स्नाइडर ने भी कुछ कहा है अभी हाल फिलहाल। तो आइए आज मैं आपको इस जबरदस्त Superhero के बारे में डिटेल में बताता हूँ। तो दोस्तों मैं हूं Aman सिन्हा और आज हम बात करने जा रहे हैं Jaime Reyes की origin story के बारे में, जिसे जाना जाता है Blue Beetle के नाम से। तो स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए चलिए शुरू करते हैं। Jaime Reyes original Blue Beetle नहीं है, वो तीसरा Blue Beetle है, पर ये Blue Beetle ही सबसे फेमस Blue Beetle है। पहला Blue Beetle था डैन गैरेट, जो कि हमें DC Comics में नहीं बल्कि फॉक्स कॉमिक्स में दिखा था, जिसे बाद में शार्ल्टन कॉमिक्स ने खरीद लिया। दूसरा Blue Beetle था टेड कॉर्ड, जो कि क्राइसिस ऑन इन्फाइनाइट अर्थ के दौरान शार्ल्टन कॉमिक्स से DC Comics में आ गया। ये बात बहुत इंटरेस्टिंग है। और तीसरा और सबसे पॉपुलर Blue Beetle है Jaime Reyes, जिसकी origin story बहुत इंटरेस्टिंग है और ये वीडियो इसी के बारे में है। Jaime Reyes एक नॉर्मल हाई स्कूल स्टूडेंट था एल पासो टेक्सास में। उसके पिता एक गराज चलाते थे, उसकी माँ एक पैरामेडिक थी और उसकी छोटी बहन हंसी मजाक से उसे तंग करती थी। उसके दो दोस्त थे ब्रेंडा और पाको। Jaime अपने पिता की हेल्प करना चाहता था उनके गराज में, पर उसके पिता एल्बर्टो नहीं चाहते थे कि उनका बेटा अपना बचपन काम के चक्कर में खो दे। पर सब कुछ बदल गया इन्फाइनाइट क्राइसिस के बाद। ओरिजिनल Blue Beetle को उसकी Powers Blue Beetle स्कैरब से मिली थी, पर दूसरे Blue Beetle टेड कॉर्ड को उसकी पावर स्कैरब से नहीं मिली, तो उसने अपने आप को Blue Beetle बनाया अपने टेक से। Blue Beetle स्कैरब एक एलियन टेक है जो कि रीच नाम के एलियंस को बिलोंग करता है, जो कि दुश्मन है ग्रीन लैंटर्न्स के। इसके बारे में मैंने डिटेल में अपने Blue Beetle trailer breakdown video में बात करी है, आप उसे भी एक बार जरूर देखें। तो Blue Beetle scarab Ted Kord के मरने के बाद एल पासो टेक्सास में आके गिरा, जहां ये हाथ लगा Jaime के जब वो स्कूल से आ रहा था। Jaime स्कैरब को अपने घर ले जाता है और रात को स्कैरब सोए हुए Jaime से जुड़ जाता है। ये Powers Jaime को समझ नहीं आती, पर इसकी मदद से वो अपने शहर के मेटा ह्यूमन गैंग के पंगे में पड़ता है और उनको सबक भी सिखाता है। अगली रात बूस्टर गोल्ड Jaime को बुलाता है ताकि वो उसे बैटमैन से मिलवा सके। बूस्टर गोल्ड फ्यूचर से आया था, जहां उसे पता था कि बैटमैन ब्रदर आई नाम के एआई की हेल्प लेने की कोशिश करेगा और फेल होगा, पर उसे यह भी पता था कि Blue Beetle स्कैरब एक अकेली चीज़ है जो कि ब्रदर आई को रोक सकती है। तो Jaime Justice League के साथ स्पेस में गया, जहां उसने ब्रदर आई के सैटेलाइट को ढूंढा और उसे वापस रियलिटी में खींचा। लीग ने ब्रदर आई के डायमेंशनल स्टेबलाइजर तबाह कर दिए ताकि वो रियलिटी से बाहर ना जा पाए, और स्पेसशिप में ग्रीन लैंटर्न से बचने के लिए स्कैरब Jaime को डायमेंशन के बाहर कर देता है थोड़ी देर के लिए। अगली सुबह अर्थ पर जब उसकी आंख खुलती है तो वो अपने आप को देखता है ग्रीन लैंटर्न गाय गार्डनर के सामने, जिससे लड़ने के लिए स्कैरब तैयार हो जाता है। पर लगातार अटैक के बाद Jaime का मास्क हटता है और गाय देखता है कि वो एक बच्चे पर अटैक कर रहा है। गाय पीछे हटता है और Jaime से कहता है कि तुम नए Blue Beetle हो जिसको बूस्टर गोल्ड और सब इतने टाइम से ढूंढ रहे हैं। तब स्कैरब Blue Beetle आर्मर को हाइमे की बॉडी से हटाता है और हाइमे अपने घर पहुंचता है, जहां उसके परिवार के लोग उसे देखकर हैरान हो जाते हैं और हाइमे समझ नहीं पाता कि क्या हो रहा है और वो कहता है कि मैं माफ़ी चाहता हूं कि मैं एक रात के लिए घर से बाहर रहा, जिस पर उसके परिवार के लोग कहते हैं कि वो एक रात नहीं बल्कि पिछले एक साल से गायब है। तब अगले दिन लीग से ओरेकल हाइमे से कांटेक्ट करती है और उसे बताती है कि कुछ बुरे लोग उसके पीछे लगे हैं। हाइमे ओरेकल से पूछता है कि लीग ने उसे स्पेस में कैसे छोड़ दिया, जिस पे ओरेकल उससे कहती है कि लीग को वो दिखा ही नहीं, इसीलिए वो लोग वापस आ गए। हाइमे ओरेकल और लीग को बाहर में जाने को कहता है। फिर उसके अगले Adventure में उसका सामना होता है पीस मेकर से। तब पीस मेकर उसे स्कैरब और लैंटर्न्स की हिस्ट्री के बारे में बताता है और तब हाइमे को समझ आता है कि जहां उसे लग रहा था कि वो एक दो मिनट के लिए डायमेंशन से बाहर हुआ था, वहीं अर्थ पर एक साल बीत चुके हैं। हाइमे को दुख होता है, पर तब वो फैसला करता है डैन गैरेट के रास्ते पर चलने का और पता लगाता है कि स्कैरब चीज क्या है। अब इस स्टोरी को जानने के बाद आप समझ रहे होंगे कि क्यों मैं कह रहा हूं कि ये Superhero ऑसम है। अब ऑब्वियसली आप Blue Beetle के ट्रेलर को देखकर एक रफ आइडिया लगा सकते हो कि हमें origin स्टोरी में कुछ चेंजेस दिखने वाले हैं। पहला, उसका सूटअप उसकी फैमिली के सामने होगा, ये चीज कॉमिक्स में नहीं हुई। दूसरा, पुराने Blue Beetle की चर्चा डीसीयू में पहले कभी नहीं हुई, टेक्निकली डॉक्टर फेट और जस्टिस सोसाइटी की भी नहीं हुई थी, पर हमें ब्लैक एडम में उनके बारे में डिटेल में पता चला। और तीसरी बात ये कि हमें ट्रेलर में पीस मेकर या लीग का कोई भी मेंबर नहीं दिख रहा। अब बाकी DC Movies की तरह यहाँ डीसीयू के बाकी कैरेक्टर्स मुश्किल ही दिखेंगे, पर अगर दिखते या किसी क्राइसिस इवेंट की बात होती तो अच्छा लगता, पर ऐसा लग नहीं रहा कि स्टूडियो इस जबरदस्त कैरेक्टर की स्टोरी पर ज्यादा एफर्ट लगाएगा। ना इसके बॉक्स ऑफिस नंबर के अच्छे दिखने की कोई उम्मीद है। हालांकि हाल फिलहाल जैक स्नाइडर ने ट्वीट किया कि वो अपने बच्चों को Blue Beetle दिखाने वाले हैं, जहां उन्होंने रिप्रेजेंटेशन मैटर्स हैशटैग यूज किया। ये सोचने वाली बात है कि वार्नर ब्रोस के ऐसे बर्ताव के बाद भी जैक DC कैरेक्टर्स को सपोर्ट करने में पीछे नहीं हट रहे। प्लस वो रिप्रेजेंटेशन की बात कर रहे हैं हाइमे के मैक्सिकन अमेरिकन होने के लिए। ये बात मूवी को डायरेक्ट कर रहे एंजल मैनुअल सोटो ने भी कई बार पॉइंट करी है कि मूवी की स्टोरी फीचर कर रही है एक लैटिनो फैमिली को इसके कोर में, और ऐसा पहले किसी Superhero मूवी ने नहीं किया, इसीलिए कई लोग इस मूवी के लिए एक्साइटेड हैं। DC के पास मौका था फ्लैश में अपने रीबूट को अच्छे से दिखाने का, जहां उन्हें कम से कम एक मेगा इवेंट मिलता है एक प्रॉपर क्लोजर के साथ। पर लेस क्रिएटिव लोगों ने बस काट छाट के चीजें हमें दिखाई, पर DC चाहे तो अभी भी अपनी फ्लैश वाली गलती को अवॉइड कर सकता है Blue Beetle के साथ। Blue Beetle की हिस्ट्री रिच है, वो कनेक्टेड है एलियन टेक से। यहाँ बहुत लंबी कहानी है जिसे सिर्फ एक origin स्टोरी में दिखाकर काम नहीं चलाया जा सकता। अगर हमें मूवी में origin स्टोरी दिखती है पर पोस्ट क्रेडिट सीन या इवन मूवी के एंड में भी कुछ ऐसे हिंट दिखे जो कि मूवी को जोड़े किसी बड़ी स्टोरी से, तो कैरेक्टर की वैल्यू बढ़ जाएगी। इस कैरेक्टर के साथ रीच इन्वेजन जैसी बड़ी स्टोरी लाइन जुड़ी हुई है जिसको लाइव Action देखने में मजा आ जाएगा। इसी बात पर आइए मैं आपको और जबरदस्त बातें बताता हूँ Blue Beetle के बारे में। जब भी हाइमे खतरे में आता है तब स्कैरब एक्टिवेट होकर हाइमे की बॉडी को बचा लेता है। हर बार स्कैरब के सूट फॉर्म करने या डीफॉर्म करने पर हाइमे को बहुत दर्द होता है, क्योंकि स्कैरब हाइमे की स्पाइन से अटैच्ड है। कॉमिक्स में हाइमे बिलोंग करता है एल पासो टेक्सास को, जबकि मूवी में हाइमे और उसकी फैमिली को दिखाया जा रहा है एक फिक्शनल सिटी में जिसका नाम है पालमेरा सिटी।
ये Blue Beetle सूट अलग अलग सिचुएशन के हिसाब से खुद को अडेप्ट कर लेता है। ये मैजिक को न्यूट्रलाइज कर सकता है, क्रिप्टोनाइट रेडिएशन डिस्चार्ज कर सकता है और एक्स्ट्रा डायमेंशनल ऑब्जेक्ट की वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी को ट्यून करके उसे इनविजिबल या विजिबल बना सकता है। स्कैरब का असली नाम है खाजीदा। ये कुछ भी करके नेचर को हार्म नहीं पहुंचाता और अगर माहौल हाथ से निकलने लगा तो स्कैरब आता है इन्फिल्ट्रेटर मोड में, जिसमें सूट उसे थोड़ा लंबा, थोड़ा मस्कुलर और स्पाइक्स निकाल देता है। इस मोड में हाइमे का स्कैरब पर कोई कंट्रोल नहीं होता और स्कैरब जितनी ब्रूटली फाइट कर सकता है उतनी ब्रूटली फाइट करता है। हाइमे रेस के Blue Beetle को आप देख चुके हैं स्मॉलविल के एपिसोड बूस्टर में, जहां हमें उसकी ओरिजिन दिखाई जाती है। पहले मूवी में शैरन स्टोन विक्टोरिया कॉर्ड का रोल प्ले करने वाली थी, पर उनकी जगह सूजन सरांडन को इस रोल में कास्ट किया गया। बूस्टर गोल्ड Blue Beetle की ओरिजिन से जुड़ा हुआ है, जो कि नए डीसीयू के पहले चैप्टर गॉड्स एंड मॉन्स्टर्स का हिस्सा भी है। तो अब देखना यह है कि क्या ये कनेक्शन हमें कहीं देखने को मिलेगा। ये अकेली DC मूवी होगी हाल फिलहाल जो कि कम से कम परेशानियों के साथ बनकर फैंस के सामने आ रही है। ऐसा होना नॉर्मल नहीं है किसी DC मूवी के लिए। तो दोस्तों ये थी origin story Blue Beetle की। ये Superhero जबरदस्त है, जहां इसे प्ले करने जा रहे हैं कोबरा काई के जोलो मैरियुएना। अब इसके डायरेक्टर्स ने DC से कुछ रीशूट्स के परमिशन मांगे थे, पर DC ने उन्हें मना कर दिया। अब देखना ये है कि क्या इसका अच्छा असर होगा मूवी पर या बुरा। पर फिर भी उससे कोई डिटेल मिस हो गई हो या आपको इसको नया फैक्ट इस वीडियो से रिलेटेड, तो प्लीज़ हमें कमेंट पर जरूर बताएं। हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर हमारे साथ शेयर करें। हम हर जगह हैं इस टेलीप्रॉम्प्टर के साथ। तो दोस्तों अगर आप DC के बारे में डिटेल में जानना चाहते हो तो मैं आपको हमारी Injustice Gods Among Us comic series recommend करूंगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे कई सारे सुपर कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys, this is Aman Sinha and you are super super. Peace.